Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी stories, paragraph, essay मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे new words सीखते हैं, अपनी Vocabulary को improve करते हैं। साथ ही जो भी grammer दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि easy way में आपको explain कर सकूँ। सो यस, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है माई बैड हैबिट। यस, इस तरीके के टॉपिक्स भी आपको एग्जाम में एज ए essay और एज अ paragraph लिखने के लिए आते हैं कि अपना बैड एक्सपीरियंस बताइए या फिर कोई अपना बैड हैबिट जो है उसके बारे में लिखिए। सो, आज के टॉपिक में अंदर हम देखने वाले हैं कुछ पैसिव सेंटेंसेस को। प्रेजेंट के भी रहने वाले हैं, वो फ्यूचर के भी रहेंगे, कुछ पास्ट के भी रहने वाले हैं और सिंपल पास्ट टेंस और सिंपल प्रेजेंट टेंस के भी बहुत सारे सेंटेंसेस में रहने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। Many people are trapped in some kind of a bad habit that they wish they never had. Many people, बहुत से लोग, आर मीन्स हैं, ट्रैप्ड यानी कि फंसे हुए हैं। पीपल के साथ में हमेशा आ जाता है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। सम काइंड यानी कि किसी प्रकार की, ऑफ अ बैड हैबिट बुरी आदत में, ठीक है। दैट जिसे, दे विश वे चाहते हैं या उनकी इच्छा है, ठीक है। दे नेवर हैड वो उन्हें कभी ना होती। हैड मीन्स होता है होना पास्ट टेंस में, ठीक है, कि मेरे पास ये चीज़ है कोई भी, तो पास्ट में अगर मुझे बोलना है I have this book, present में बोल दिया, but I had this book, तो आप उसको हैड यूज करेंगे कि मेरे पास ना होती। तो पूरे सेंटेंस को हम कैसे बोलेंगे, बहुत से लोग बुरी किसी ना किसी प्रकार की या किसी प्रकार की बुरी आदत में फंसे हैं जिसे वे चाहते हैं या उनकी इच्छा है उनमें कभी ना होती। Bad habit are formed more easily than good habits. Bad habits यानी कि बुरी आदतें, आर फॉर्म्ड, यहाँ पे देखिए हमारा कौन सा सेंटेंस हो गया, पैसिव स्ट्रक्चर। कैसे पता लग रहा है, आर के साथ में थर्ड फॉर्म यूज हुआ है, इसीलिए तो बुरी आदतें बनती हैं, ठीक है, आर फॉर्म यानी कि बनती हैं, मोर इजीली अधिक आसानी से बनती हैं, देन गुड हैबिट्स अच्छी आदतों से। तो इस सेंटेंस को हम कैसे बोलेंगे, बुरी आदतें अच्छी आदतों से आसानी से बनती हैं। And are usually the hardest to get rid of. And are usually और आमतौर पर, द हार्डेस्ट यानी कि सबसे मुश्किल है, to get rid of. Get rid of यानी कि छुटकारा पाना, रिड ऑफ मीन्स छुटकारा पाना, तो और आमतौर पर उनसे छुटकारा पाना सबसे मुश्किल है। सिंपली इस तरीके से आप इसको रीड कर सकते हैं। Smoking, drinking, gambling, over eating and eating fast food. Smoking यानी कि धूम्रपान करना या आ, क्या बोलूँ मैं आपको, <laughs> या सिगरेट वगैरह जो लोग पीते हैं, यानी कि धूम्रपान करना, स्मोक करना। ड्रिंकिंग किसी भी प्रकार की ड्रिंक लेना जो खराब में काउंटिंग जिसकी होती है, जिसको हम बोलते हैं कि कोई अल्कोहल इंटेक कर रहा है, उस तरीके से। गैम्बलिंग यानी कि जुआ खेलना, जो कि आप लोग देखते ही हैं क्रिकेट के मैचेस में भी होता है, वैसे भी लोग गाँव वगैरह जो होते हैं वहाँ पे कार्ड्स जो होते हैं उनसे जुआ खेलते हैं, वो सब चीज़ें। ओवर ईटिंग यानी कि बहुत ज़्यादा खाना, ठीक है, या ज़्यादा खाना ऐसा भी आप बोल सकते हैं। And eating fast food, eating यानी कि खाना, फास्ट फूड यानी कि बाहर का खाना खाना जो हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। तो धूम्रपान करना, किसी भी पेय पदार्थ का सेवन करना, जुआ खेलना और अधिक भोजन करना और फास्ट फूड खाना are all examples of bad habit. Are means है, ऑल मीन्स सभी एग्जाम्पल्स यानी कि सभी उदाहरण हैं ऑफ बैड हैबिट्स, सभी बुरी आदतों के उदाहरण हैं। मैनी पीपल, बहुत से लोग, हु नोज जो जानते हैं, ठीक है, हु नो यानी कि जो जानते हैं, ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो गया। आपको अब तक हंड्रेड परसेंट याद हो ही गया होगा क्योंकि मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ। ऑफ देयर बैड हैबिट्स, जो लोग अपनी बुरी आदतों को जानते हैं, वांट टू चेंज, वांट यानी कि चाहते हैं, टू चेंज वो बदलना चाहते हैं, बट लेकिन no matter how hard they try, no matter चाहे जो हो या चाहे, हाउ हार्ड, हाउ मतलब कितना भी, हार्ड मीन्स कठिन, कितना भी वो कोशिश करें, दे ट्राई वे कितना भी कोशिश करें, ठीक है। जो लोग अपनी आदतों को बदलना चाहते हैं, जो लोग अपनी बुरी आदतों को जानते हैं और बदलना चाहते हैं, चाहे वो कितना भी कोशिश करें, ठीक है, they try, they usually find themselves not being able to, they usually वे आमतौर पर, फाइंड मीन्स पाते हैं, ठीक है, दे यूजली वे आमतौर पर फाइंड पाते हैं, देमसेल्फ यानी कि अपने आप को, वे अपने आप को आमतौर पर पाते हैं, not being able to, not means नहीं, बीइंग मतलब होना, एबल यानी कि सक्षम होना, ठीक है, एबल टू यानी कि सक्षम होना नहीं पाते हैं, वो आमतौर पर अपने आप को सक्षम होना नहीं पाते हैं, ठीक है। To change we have to have an intention and high motivation. To change यानी कि बदलने के लिए, वी हैव टू हमें होना है, जब भी किसी सेंटेंस के अंत में आता है होना है या करना है या पड़ता है, तो इस तरीके के सेंटेंस के अंत में आप यूज करते हैं have to. We have to हमें करना है, एंड इंटेंशन हमें एक इरादा करना है। इंटेंशन मीन्स होता है इरादा करना, कि मेरा ये इरादा है, मैंने ये सोच लिया है, मैंने ये ठान लिया है, ये मुझे करना है। तो वहाँ पर we have to have an intention, हमें वी हमें एक इरादा करना है, एंड हाई मोटिवेशन और हमें उच्च प्रेरणा रखनी है, अपने आप को प्रेरित रखना है, आप ऐसा भी बोल सकते हैं। It is easy to develop bad habit. It is easy, it is यानी कि यह है, ईजी मतलब आसान है, टू डेवलप यानी कि विकसित करना या अपने अंदर बनाना, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। क्योंकि मैं आपको हर वीडियो में ये चीज़ बोलती हूँ कि वर्ड्स के साथ में खेलना सीखिए। जब आप वर्ड्स के साथ खेलना सीखेंगे तो आपको ईजीली इंग्लिश जो है वो समझ में आने लगेगी। It is easy develop and bad habit, एक बुरी आदत को विकसित करना आसान है, specially when a person is young, specially खासकर या खास तौर पर, व्हेन जब अ पर्सन एक व्यक्ति, इज मीन्स है यंग, खासकर या खास तौर पर जब एक व्यक्ति यंग है यानी कि युवा है।
या जवान है, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। दिस इज बिकॉज, यह है क्योंकि, दिस इज यह है क्योंकि when a person is young, when मतलब जब, अ पर्सन इज यंग जब एक व्यक्ति युवा है या युवा होता है, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। जब एक व्यक्ति युवा है, it is hard for him और हर, इट इज हार्ड ये कठिन है, फॉर हिम और हर, हिम यानी कि उस लड़के के लिए कठिन है आप ऐसा बोलेंगे, और हर अगर उस लड़की के बारे में बात करें तो उस लड़की के लिए कठिन है। To distinguish the difference between right and wrong, ठीक है। डिस्टिंग्विश मीन्स होता है अंतर करना, द डिफरेंस उस अंतर को यानी कि बीच में अंतर करना, बिटवीन यानी कि बीच में, राइट एंड रॉन्ग सही और गलत के बीच के अंतर में अंतर करना, सही और गलत के बीच में अंतर करना उस लड़का और लड़की के लिए कठिन है। बिकॉज क्योंकि, ऑफ देयर इनएक्सपीरियंसेस, बिकॉज के कारण, ठीक है, बिकॉज के कारण, बिकॉज ऑफ का मतलब होता है के कारण, बिकॉज मीन्स होता है क्योंकि, बिकॉज ऑफ के कारण, ठीक है। देयर मतलब उनके, इनएक्सपीरियंस यानी कि अनुभवहीनता, उनके पास में इतना अनुभव नहीं है, या फिर आप बोल सकते हैं कम, कम अनुभव के कारण, ठीक है, ऐसा भी आप बोल सकते हैं। बट कम अनुभव जो है यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो जाएगा, आप यही बोले अनुभवहीनता या अनुभव की कमी के कारण, ठीक है, अनुभव की कमी के कारण वो सही और गलत के बीच के अंतर को अंतर नहीं कर पाते हैं। Bad habit is a process, bad habit यानी कि बुरी आदत जो है वो एक प्रक्रिया है, दैट स्टार्ट्स जो शुरू होती है, स्टार्ट्स है यहाँ पर, ठीक है, फ्रॉम आवर माइंड जो हमारे दिमाग से शुरू होती है, आवर थॉट्स और हमारे विचारों से शुरू होती है। Bad habit is formed by a step by step, habit is formed, habit यानी कि आदत बनती है स्टेप बाय स्टेप से, यानी कि कदम दर कदम से की प्रक्रिया से बनती है। Which involves thought, action and repetition, which जो कि इन्वॉल्व्स यानी कि शामिल होती है, थॉट में हमारी, हमारे विचार के अंदर वो शामिल होती है, एक्शन जो भी कार्य हम कर रहे हैं, जो भी क्रिया हम कर रहे हैं, जो भी चीज़ें हम कर रहे हैं, एक्शन मतलब वही होता है जो भी चीज़ें आप कर रहे हैं, ठीक है, उसमें शामिल होती है। और रेपिटेशन, रेपिटेशन यानी कि किसी भी चीज़ को बार बार दोहराना, किसी भी काम को बार बार दोहराना। अगर मैं रोज़, आ, क्या बोलूँ मैं आपको, अगर मैं रोज़ किसी भी चीज़ का सेवन करूँ, कुछ भी चीज़ मैं खाने की आदत डाल दूँ, तो जैसे आज मैंने मैगी खाई, कल भी मैंने मैगी खाई, तो वो रेपिटेशन हो गया, वो धीरे धीरे फिर वो मेरी हैबिट में आ जाएगा कि रोज़ मेरा मन करेगा कि मैं मैगी खा लूँ, मैं मैगी खा लूँ, वो हमारे रेपिटेशन में आ जाएगा, तो वो उसमें शामिल होता है। Thoughts, thought is the backbone of creating bad habit. Thought यानी कि विचार जो है इस मीन्स है, बैकबोन यानी कि वो रीढ़ है, रीढ़ की हड्डी हम बोलते हैं ना, बैकबोन यानी कि रीढ़ की हड्डी है, ऑफ क्रिएटिंग, क्रिएटिंग यानी कि पैदा करना या करना या बनाना या किसी भी चीज़ का होना, ठीक है। मैं आपको बोला ना कि वर्ड्स के बहुत सारे मीनिंग होते हैं। बैड हैबिट यानी कि बुरी आदत को पैदा करने के लिए थॉट्स जो है, हमारे विचार जो है वो रीढ़ है, वो या रीढ़ की हड्डी है, ऐसा भी आप इसको बोल सकते हैं। Our mind plays a very important role in creating habits. Our mind हमारा दिमाग, प्लेज यानी कि निभाता है, अब यहाँ पे आप बोलेंगे प्ले मीन्स खेलना होता है। बहुत बार मैंने बोला ना अलग अलग मीनिंग होते हैं बाबा, याद करके देखिए आपको समझ में आएगा। तो हमारा दिमाग जो है वो निभाता है बहुत महत्वपूर्ण भूमिका क्रिएटिंग हैबिट्स हैबिट्स को बनाने में हमारा दिमाग बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। बीइंग ह्यूमन्स ह्यूमन्स यानी कि मनुष्य होने के नाते we do not realise we हम डू नॉट यानी कि नहीं करते रियलाइज यानी कि हम एहसान नहीं, एहसास नहीं करते हैं। सॉरी यहाँ पे एहसान हो गया है, आप यहाँ पे एहसास कीजिएगा। एहसास नहीं करते हैं the consequences of turning our thoughts into reality consequences यानी कि परिणामों का ऑफ़ टर्निंग बदलने में आवर थॉट्स यानी कि हमारे विचारों को बदलने में, किसमें? वास्तविकता में। हम ह्यूमन होने के नाते हम ऐसा एहसास नहीं करते कि हमारे जो विचार हैं वो वास्तविकता में बदल सकते हैं। इसका मीनिंग ये हुआ, ठीक है? तो कॉन्सिक्वेंसेस यानी कि परिणाम का of turning our thoughts into reality turning यानी कि बदलने में आवर थॉट्स हमारे विचारों को रियलिटी में बदलने में। आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। थोड़ा सा डिफरेंट था। देखिए डिफरेंट चीज़ों को हम सीखेंगे तभी हमें चीज़ें आएँगी, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमारे जीवन में सिर्फ़ अच्छा अच्छा होता है तो हम अच्छी अच्छी चीज़ें बोलना और लिखना, पढ़ना सीखें। हमारे साथ में बुरा भी होता है, हम बुरी चीज़ें भी देखते हैं, उनके बारे में पढ़ना, लिखना, समझना हमें वो भी आना चाहिए, क्योंकि ये सब चीज़ें भी हमारी लाइफ के एक्सपीरियंसेस ही होते हैं। ये टॉपिक कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत सोच विचार कर मैंने ये आपके साथ में शेयर किया है। सो yes yes, आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है। फ़र्स्ट है ट्रैप्ड यानी कि फंसना। डिस्टिंग्विश यानी कि अंदर आ, अंतर करना। यहाँ पे भी गलत गलत हो गया है यार सॉरी इसके लिए अंतर करना ठीक है? अंदर करना नहीं अंतर करना ठीक है? थर्ड है रेपिटेशन यानी कि दोहराना। So first one is trapped यानी कि फंसना। डिस्टिंग्विश यानी कि अंतर करना एंड थर्ड रेपिटेशन मीन्स दोहराना। आज के थ्री डिक्टेशन के वर्ड हैं। फ़र्स्ट वर्ड है डिक्टेशन का यूजुअली सेकंड है इनएक्सपीरियंस एंड थर्ड है थॉट्स आई होप ये टॉपिक पसंद आया होगा। ये जो दो गलती हुई है ना प्लीज़ इनके लिए आप मुझे माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि कई बार क्या होता है ना टाइपिंग के टाइम पे बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है, फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि एक भी ना रहे। ये टॉपिक कैसा लगा?